Guys, देखिए ये letter है जो alphabets है, ये अ है, तो इसको आप देख सकते हैं इसके अंदर कितनी सारी वर्ड मीनिंग को शो किया गया है उनकी picture के साथ। आप देख सकते हैं जैसे अ है, इसको एरोप्लेन, ये आप एरोप्लेन देख रहे हैं। ये एप्पल है, एप्पल को आप देख रहे हैं, ये जो picture बनी हुई है। ये आर्म्स है, ये आर्म्स को तो आप देख रहे हैं, भुजा को बनी हुई है। ये एक्स है, ये कुल्हाड़ी को आप देख सकते हैं। ये एरो है, आप यहाँ पे तीर के निशान को देख सकते हैं। तो एक alphabet, एक letter की साथ कितने सारे वर्ड मीनिंग आप देख रहे हैं। तो इसी तरह से आगे भी दिखाया गया है, जैसे बर्स है, ये आप टूथ ब्रश देख रहे हैं, ये देखिए बनी हुई है बर्ड्स, ये इसके दांते निकले हुए हैं। ये बॉय है, ये बॉयज़ देख रहे हैं आप, ये देखो बॉयज़ बना हुआ है। ये बनाना है, यानी कि आप ये केला देख रहे हैं यहाँ पे, बनाना बना हुआ है। ये बैट है, ये आप देख रहे हैं बैट यहाँ पे। ये बेंच है, आप ये बेंच देख रहे हैं जिसको ये चार स्टैंड लगे हुए हैं। इसकी बॉल है, ये आप ब्लू बॉल को देख रहे हैं, बॉल है। ये ब्लू कलर भी है साथ में, आप यानी कि ब्लू कलर की बॉल को आप देख रहे हैं। तो गाइज कितनी अच्छी एक्टिविटी शो की गई है। आगे देखिए, ये सी है, सी से कौन-कौन से letters बनते हैं, कौन-कौन से वर्ड मीनिंग बनते हैं। जैसे कैट, ये आप कैट बिल्ली को देख रहे हैं यहाँ पे। ये आप कलर्स को देख रहे हैं, ये कलर्स है, कितने सारे कलर्स हैं। ये कैंडल है, ये आप कैंडल्स को देख रहे हैं जो जली हुई है। ये कॉफ़ी है, यानी कि आप कॉफ़ी को देख रहे हैं, ये कप है, कॉफ़ी कप, जिसके अंदर ये कैंडल और कलर्स डले हुए हैं। ये कार है, आप इस कार को देख रहे हैं यहाँ पे, ये कार बनी हुई है, ये इसके पहिए लगे हुए हैं, टायर है। और आप इसको देख रहे हैं कारपेट, ये कारपेट है यहाँ पे जो लगा हुआ है। ये क्लॉक है, ये देख रही है आप, क्लॉक देख रहे हैं। तो गाइज इसमें देखा आपने कितनी अच्छी एक्टिविटी बनी हुई है इसके अंदर। अब डी को देख लेते हैं। अब ये डी है, जैसे डी में क्या क्या बनवा है, ड्रम, ये देखा आप ड्रम बने हुए हैं डी से। डी से डाइस बना हुआ है, ये पासा बना हुआ है ये डी से। ये डी पे ड्रॉप, यानी कि ये ड्रॉप बनी हुई है डी से। ये डॉल्फिन बनी हुई है, ये आप डॉल्फिन को देख रहे हैं यहाँ पे, डॉल्फिन मछली को देख रहे हैं आप। ये डक बनी हुई है, बत्तख देख रहे हैं आप, पानी के अंदर जो बत्तख दिखाई दे रही है। ये डॉग्स देख रहे हैं आप, डॉग है जो, ये डोर है, ये डोर दरवाजे से ये डॉग देख रहा है, विंडो नहीं है, ये डॉग्स देख रहा है दरवाजे के अंदर। तो गाइस ये कितनी अच्छी एक्टिविटी बनी हुई है।